ओम साई राम, कैसे हैं आप लोग? I hope सब ठीक होंगे। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी, हम working ladies हैं लेकिन त्यौहार हमारे लिए भी उतना ही बराबर है जितना कि एक हाउसवाइफ लेडीज़ के लिए होता है। तो हम ऐसा क्या करें कि हमारा ऑफिस भी ना छूटे और हम ज़्यादा थके भी ना और टाइम से हमारे घर की भी सफाई हो जाए, जैसे कि और लेडीज़ लोग जो घर में रह के करती हैं। कुछ तो तरीका होना चाहिए ना। तो मैं वो सब तरीका आप लोग के साथ लेके आई हूँ जो मैं कई सालों से ये चीज़ करती आ रही हूँ। और मेरे गोल्ड का शोरूम में मैं काम कर रही थी, तो दिवाली में तो मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता था, तो मैं यही श्राद्ध और नवरात्रि से पहले ही मैं सफाई चालू कर देती थी। और अभी भी मैं गणेश जी के पूजा से पहले भी मैंने किया था, जन्माष्टमी और गणेश जी पूजा में। और जितना आप जो भी त्यौहार स्टार्ट इंडिया में तो हो ही गया है, तो सफाई तो चल ही रही थी, लेकिन अगर मंथ में जैसे हर महीने में जितने भी आपके कमरे हैं उस हिसाब से आप मतलब बांट सकते हैं कितना सैटरडे संडे आपको चाहिए। मैं उसी हिसाब से manage कर के काम कर रही हूँ। तो किचन हो गया, बेडरूम हो गया, डाइनिंग रूम हो गया, एक दिन में मैं ये सब नहीं कर रही हूँ। एक दिन में एक ही कमरा लेती हूँ, बस किचन में मुझे दो दिन लग गए थे। और बाकी लगभग मेरी सफाई नवरात्रि से पहले पहले, माता रानी के आने से पहले पूरा घर कंप्लीट हो जाएगा। पर्दा धोना, सोफ़ा कवर, डाइनिंग कवर, मतलब जो भी है, जितना भी थोड़ा बहुत तो देखिए वर्किंग है तो इतना तो सफाई हर संडे में भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि हर संडे में अगर हम इतना सफाई करेंगे तो और भी एक्स्ट्रा काम होता है। कभी अच्छा खाना बनाना है, कभी बाहर घूमना है, कभी कुछ करना है, तो इतना डीपली सफाई तो हर संडे भी नहीं कर सकते हैं। हाँ, मंथ में एक बार ज़रूर करना चाहिए। तो वो मैं कैसे करती हूँ, वो मेरी बड़ी बेटी है, वो भी साथ देती है, मेरे हस्बैंड भी साथ देते हैं, और जिसके कारण मैं बहुत अच्छे से, आसानी से और खुशी-खुशी हमारे घर की सफाई हो जाती है और किसी को टेंशन भी नहीं होता है। आ, मेरी बेटी को जैसे म्यूज़िक सुनना पसंद है तो वो अपना म्यूज़िक लगा लेती है। और पहले तो मैं सबसे पहले सोने के लिए छोड़ देती हूँ, क्योंकि देखिए जैसे गणेश पूजा हुआ या माता रानी का भी दस दिन पूजा होगा, तो वो स्कूल मतलब पहले स्कूल जाती थी, अब कॉलेज जाएगी, तो उसमें तो जल्दी उठ के पूजा, क्योंकि हम तीनों सब साथ में ही करते हैं, आरती करते हैं, तो एक साथ ही उठना होता है।
तो उसके लिए तो हम लोग बहुत जल्दी उठते हैं ताकि मैं भी अपना ऑफिस का, घर का सारा काम कर सकूँ और ये लोग भी अपने टाइम से निकल जाए। लेकिन सफाई आ, मतलब हम जानबूझ के सैटरडे संडे दो तीन वीक पहले से ही स्टार्ट कर दिए हैं ताकि किसी को भी आ, कोई problem ना हो और एक एक कमरा आ, करते चले जा रहे हैं। और जैसे एक दिन डाइनिंग रूम हो गया, एक दिन बेडरूम हो गया, एक दिन स्टोर रूम हो गया। किचन में क्योंकि टाइम लगता है तो दो दिन में किचन की हूँ और अभी धीरे धीरे दिवाली तक भी किचन में करना ही है। वैसे तो ये सारा फिर से जब त्यौहार हो जाएंगे दुर्गा पूजा का, फिर करवा चौथ जो भी है, उसके बाद फिर से सफाई करूँगी, क्योंकि गंदा तो एक महीना फिर से दिवाली तक होना ही है, लेकिन इतना गंदा तो नहीं होगा। अगर हम बीच बीच में कर रहे हैं तो बहुत साफ़ है। और क्योंकि माता रानी आ रही हैं और पहले भी वीडियो बताई हूँ, हमारे पूर्वज भी इन श्राद्ध में आते हैं, तो घर कैसे गंदा रखें। जब हम एक रिश्तेदार रिलेटिव कोई हमारे फ्रेंड्स आते हैं घर में, अगर हम उस टाइम हम घर को सफाई रखते हैं, पूरा साफ़ सुथरा रखते हैं, तो ये तो बहुत बड़ी बात है कि हमारे घर में माता रानी आ रही हैं, हमारे घर में पूर्वज का आशीर्वाद देने के लिए आते हैं, देखने के लिए आते हैं। तो मतलब जो भी है हम ढंग से खाना भी बनाते हैं ताकि ये ढंग से रहने की भी कोशिश करते हैं अच्छे से, और जो भी हो पाया ताकि हमें पूर्वज आशीर्वाद दे। होता है ना, बोलते हैं कि मतलब जितना आप खुश रहेंगे उतना ही हम बच मतलब हमारे पेरेंट्स को अच्छा लगता है। तो ऐसे ही पूर्वज भी होते हैं हमारे लिए कि हम जितना खुश रहें उनको उतना ही अच्छा लगेगा। तो ये सब चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। हाँ, ये मैं ज़रूर बोलूँगी कि इतना थक जाते हैं कि नॉर्मल खाना तो देखिए नहीं बन पाएगा तीनों टाइम। तो मैं क्या करती हूँ, कई सालों से मेरा ये रूटीन है कि सफाई तो मैं दो तीन हफ्ते करती हूँ, लेकिन खाना अगर हम जॉब करते हैं तो किसके लिए करते हैं, थोड़ा तो फिर शरीर का आराम देना ही होगा। प्रॉपर हाउसवाइफ की तरह अगर काम करेंगे तो इतना थक जाएंगे कि कल हो के ऑफिस का भी जाना है, बेटी को कॉलेज भी जाना है, बाहर का भी काम करना है, तो वो चीज़ कैसे होगा। और थोड़ा सा टेस्ट भी चेंज हो जाता है, तो हल्का फुल्का तो हम लोग घर में बना लेते हैं, लेकिन आ, कई बार क्या करते हैं कि लंच में या डिनर में जो भी है बीच बीच में, क्योंकि हम दो तीन हफ्ते का मैं रूटीन बता रही हूँ, नवरात्रि तक ये रूटीन चलते ही रहेगा, सोचिए दिवाली तक ही चलते रहेगा। तो डेली तो घर का खाना भी मतलब नहीं बना सकते प्रॉपर। हाँ, अगर कुछ सब्ज़ी उब्जी रह गया है, छोले राजमा जैसे कि कोई चीज़, मटर पनीर, तो चावल बना लेती हूँ, नहीं तो बाहर का खाना एक टाइम खा लिए। गणेश पूजा में तो देखिए हम लोग इतना सफाई करके और बाहर डिनर के लिए भी जाते थे, क्योंकि थोड़ा सा कुछ शॉपिंग वगैरह भी कर लिए, लेकिन शायद श्राद्ध में लोग कुछ खरीदते नहीं हैं और थक भी बहुत जा रही हूँ, मेरी बेटी भी थक जा रही है, तो उसको भी मॉल घूमने का बड़ी बेटी का भी मन नहीं है। तो इस वजह से हम लोग क्या करते हैं कि घर में ही खाना मंगा लेते हैं और घर में ही अच्छे से अपना खा के एंजॉय करते हैं। और हस्बैंड को बाहर का भी खाना वो खा लेते हैं, नहीं पसंद है तो अपना घर में जो बना के रखती हूँ, चावल बना दिए तो वो खा लेते हैं। तो इस तरीके से मतलब आ, सारा कुछ हो जाता है, मतलब जॉब में भी कोई problem नहीं, थकावट भी ज़्यादा नहीं होती है, क्योंकि तीनों मिल के करते हैं ना, दो तीन घंटे में एक कमरा आराम से हो जाता है, आराम से। और एक एक चीज़ की सफाई कर लेते हैं अंदर से, जो भी मतलब डेली में तो उतना अच्छे से सफाई हो नहीं पाती है, डस्टिंग भी इतनी अच्छे से नहीं हो पाती है, और ख़ासकर छोटी बेटी तो बहुत घर को गंदा कर देती है। तो लेकिन फिर भी दो तीन घंटे चार घंटे मतलब आराम से छुट्टी के दिन में आठ बजे उठते हैं जानबूझ के। हाँ, मैं छोड़ देती हूँ क्योंकि जब तक ये लोग का नींद पूरा नहीं होता है ना तो ठीक से काम नहीं करना चाहते हैं। और मैं भी रात में लेट सोती हूँ, तो क्योंकि पता है दिन में काम करना है तो इसलिए लेट ही उठती हूँ। और आराम से तीन चार घंटा काम करके फिर आराम से नहाना, और जो हैवी कपड़ा है, पर्दे हैं, जो भी है, सारा एक एक चीज़ धोना होता है, तो वो सारा धीरे धीरे साफ़ कर रही हूँ, सब कुछ साफ़ हो रहा है। और अपने शरीर का भी ध्यान रखते हैं। इस तरीके से आप लोग भी कर सकते हैं, अपना भी लाइफ जी लीजिए और।